हेलो नमस्कार सभी विद्यार्थियों का Utkarsh Agriculture Classes के इस सबसे बड़े डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपके अपने यूट्यूब चैनल पर मैं जीएल चौधरी आप सभी विद्यार्थियों का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। हम यहां आज के इस सेशन में एक विशेष इशू यानी कि एक पाठ्यक्रम को लेकर के चर्चा करेंगे। अभी हाल ही में राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन के द्वारा एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट में आपके कृषि अधिकारी यानी कि agriculture officer की एक वैकेंसी को लेकर के नोटिफिकेशन जारी किया और नोटिफिकेशन के बारे में हमने चर्चा की थी। नोटिफिकेशन के उपरांत आपके RPsc ने इसके पाठ्यक्रम यानी कि सिलेबस को लेकर के भी अपनी अपडेट दे दी है कि क्या होगा। तो देखिएगा, पहली बार जिसको कह सकते हैं एओ की एग्जाम में ना तो कोई इंटरव्यू है यानी कि रिटर्न बैक आपके एग्जाम रहेगा और पाठ्यक्रम में भी हिंदी नहीं है यानी कि एग्रीकल्चर और जीके, तो इसमें भी मुख्य रूप से अगर कहा जाए तो प्रमुख वेटेज आपका एग्रीकल्चर का ही है। तो इसके पाठ्यक्रम को लेकर के चर्चा कर लेते हैं। देखिएगा, Rajasthan public service commission Ajmer यह इसकी एक कंडक्टिंग बॉडी है। Syllabus for competitive exam for the post of agriculture officer. अगर हम यहां पर बात करें तो यहां देखिएगा आपके agriculture officer जिसको कह सकते हैं इसके पाठ्यक्रम को लेकर के, तो एओ का जिसको कह सकते हैं इन्होंने क्या किया है, सिलेबस आपके जारी किया है इन एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट कृषि विभाग के साथ। इसके दो पार्ट, पार्ट वन और पार्ट टू। पार्ट वन में आपके जीके है जिसके टोटल कितने होंगे क्वेश्चंस, फोर्टी क्वेश्चंस होंगे। इसमें आपके क्या है, जैसे हिस्ट्री है, आर्ट एंड कल्चर है, आपके हेरिटेज ऑफ राजस्थान जिसको कह सकते हैं आपको दिखाई देगा, ये ध्यान रखना है आपको। तो ये कुछ चीजें। अब इसके सिलेबस में अगर हम बात करें तो यहां देखिएगा, pre and early history of Rajasthan, age of Rajput, major dynasties of Rajasthan and its achievement for of prominent rulers, यानी कि राजस्थान में जो शासन व्यवस्था रही उसको लेकर के यहां पर आपसे बात की गई है। इमरजेंस ऑफ मॉडर्न राजस्थान, आधुनिक Rajasthan, factor of socio political awakening of nineteen century, उन्नीसवीं सदी में राजस्थान के बारे में आपके विकास डेवलपमेंट को लेकर के आपके पीसेंट्स एंड ट्राइबल्स जिसको कह सकते हैं, और यहाँ उसके मूवमेंट्स को लेकर के बात की है। और बीसवीं जिसको कह सकते हैं सदी में twenty century, political struggle of twenty century and the integration of Rajasthan, Rajasthan का एकीकरण है उन्नीसवीं और बीसवीं सदी में राजस्थान के बारे में बात की गई है। Visual of art Rajasthan, architecture, forts, temples of Rajasthan, sculpture tradition of Rajasthan and various schools of painting of Rajasthan, यानी कि यहाँ पर राजस्थान की स्थापत्य कला को लेकर के बातें की गई हैं कि राजस्थान के प्रमुख मंदिर कहाँ हैं, राजस्थान की जो पेंटिंग जो है आपकी उसको लेकर के चर्चा की है, स्कल्पचर जो ट्रेडिशंस है हमारे उनको लेकर के चर्चा की है, किले जो आपके किले हैं उनको लेकर के चर्चा की गई है।
Performing art of Rajasthan, folk music, musical instruments of Rajasthan, folk dance और फोक ड्रामा ऑफ राजस्थान, यानी कि लोक नृत्यों को लेकर के चर्चा की गई है कि राजस्थान के कौन से लोक वाद्य हैं, कौन से लोक नृत्य हैं और इनको करने वाले कुछ विशिष्ट जो पर्सन है उनको लेकर के चर्चा की गई है। Various religious cultures, sants, folk deities of Rajasthan, अलग अलग संप्रदाय के जो आपके महान विभूतियां हुई हैं, संत संप्रदाय को लेकर के यहाँ पर पाठ्यक्रम में चर्चा। वेरियस आपके dialects and the distribution of Rajasthan, literature of Rajasthan language, Rajasthan का साहित्य को लेकर के चर्चा की गई है। और यूनिट सेकंड यहाँ पर देखिएगा हेरिटेज और आपके इसको कह सकते हैं यूनिट फर्स्ट में, तो फर्स्ट यूनिट आपके क्या है, आप मोटा मोटा देखें तो आपके एओ के जीके के पाठ्यक्रम में पहली यूनिट में आपके किसकी चर्चा की गई है, art and culture of history in Rajasthan. और सेकंड यूनिट में आपके ज्योग्राफी और natural resources, socio economic development of Rajasthan. अगर मैं यूं कहूं कि यूनिट नंबर दो में राजस्थान की अर्थव्यवस्था और राजस्थान के भूगोल को लेकर के चर्चा की गई है, ये ध्यान रखना। तो ये हमारा ए पार्ट का जो है जिसको हमने चर्चा की। इसके बाद अगर देखें तो हमारे यहाँ जिसको कहा जाए तो आपको क्या दिखाई देगा, हम बात कर लेते हैं, आपको इसको कह सकते हैं आपके आगे की ओर जहां ज्योग्राफी वाला जो पार्ट है उसको लेकर के हम चर्चा कर लेते हैं। देखिएगा geography of Rajasthan, broad physical features, mountains, plateaus, plains and desert, major rivers and lakes. Rajasthan की स्थिति क्या है, राजस्थान के आपके नदियां, राजस्थान के जो पहाड़ है, आपके राजस्थान में जो डेजर्ट्स है, राजस्थान के मुख्य जो झीलें हैं उनको लेकर के चर्चा की गई है। Climate and agro climate regions, आपके इसको कह सकते हैं हमारे यहाँ पर क्लाइमेट रीजन्स और एग्रो क्लाइमेट रीजन्स, ये आप एग्रोनॉमी में भी देखते हैं, इसे ज्योग्राफी में भी देखते हैं। Major soil types and distribution, Rajasthan में कौन कौन सी मुख्य मृदाएं हैं, जैसे अगर हम देखते हैं तो आपके आठ प्रकार की मृदाएं विशेष रूप से आपको देखने को मिलती है। डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर के अनुसार देखते हैं तो आपको चौदह प्रकार के सोइल्स आपको दिखाई देंगे। Major forest types and distributions, जंगलों के प्रकार, वनों के प्रकार। Demographic characters, desertification, droughts and floods, deforestation, environmental pollution and ecological consent, यानी कि यहाँ पर इकोलॉजी को लेकर के, पारिस्थितिकी को लेकर के चर्चा की गई है। इकोनॉमी ऑफ राजस्थान, राजस्थान की अर्थव्यवस्था, इसमें खनिज, धातु, अधातु, ऊर्जा, रिन्यूएबल और नॉन रिन्यूएबल आपके जिसको कह सकते हैं एनर्जी को लेकर के बात की गई है। मेजर एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज, जो एग्रो आपके इसको कह सकते हैं कृषि से जुड़ी हुई जो औद्योगिक इंडस्ट्रियां हैं उनको लेकर के।
कपड़ा उद्योग जिसको कह सकते हैं, तो कपड़ा उद्योग में भीलवाड़ा विशेष रूप से आपको देखने को मिलता है। चीनी उद्योग जिसको कह सकते हैं विशेष रूप से, जैसे गंगानगर है, आपका बूंदी है, यहाँ पर आपको दिखाई देता है। आपके इसको कह सकते हैं मेवाड़ में आपको कुछ दिखाई देगा। Paper and vegetable oils, poverty and आपके अनएम्प्लॉयमेंट, एग्रो फूड पार्क्स, हमारे एग्रो फूड पार्क्स कौन कौन से हैं। और यूनिट थर्ड में current events and issues of Rajasthan and India, ये राजस्थान का करंट अफेयर्स है जिसकी आपके पूर्ति नियमित रूप से उत्कर्ष क्लासेज के मुख्य यूट्यूब चैनल पर शाम के पाँच बजे जो नियमित क्लास होती है नरेंद्र चौधरी सर की, उस क्लास के माध्यम से ये थर्ड यूनिट आप अपनी पूरी कर सकते हैं। और साथ में इंडिया का, तो इंडिया की क्लास आपके मॉर्निंग में प्रत्येक जिसको कह सकते हैं दिन में आपके सुबह छह बजे लगती है कुमार गौरव सर की। तो कुमार गौरव सर से आप इंडिया जी के करंट पूरा कर सकते हैं और नरेंद्र चौधरी सर से आप जिसको कह सकते हैं राजस्थान का करंट अफेयर्स पूरा कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट पर्सन्स कौन से हैं, places and current events of the state, national and international event of important, new schemes and initiatives taken recently, welfare and development in Rajasthan. तो अगर देखा जाए तो पार्ट ए में आपके पास जीके है, 40 क्वेश्चंस है। और अगर यहाँ पर देखेंगे तो आगे सेकंड पार्ट में आपको दिखाई देगा एग्रीकल्चर 110 पार्ट जो है क्वेश्चंस का। फर्स्ट पार्ट में आपके history, art and culture, geography और राजस्थान की इकोनॉमी और आपके करंट अफेयर्स राजस्थान और इंडिया। यहाँ पर पार्ट बी में अगर देखा जाए तो यहाँ पर आपके एग्रीकल्चर है और एग्रीकल्चर के लगभग लगभग मेजर मेजर सब्जेक्ट्स आपको दिखाई देंगे। यूनिट ए, अगर मैं इस यूनिट ए को अगर एक प्रकार से डिफाइन करूं तो यह एग्रोनॉमी और सोइल साइंस का आपको मिक्सअप दिखाई देगा। यहां पर देखिएगा agro climate zone of India, Bharat के एग्रो क्लाइमेट जोन, तो भारत में पंद्रह एग्रो क्लाइमेट जोन है एंड राजस्थान, राजस्थान में पंद्रह क्लाइमेट जोन्स है। वेदर फोरकास्टिंग एंड क्लाइमेट, तो मौसम और जलवायु को लेकर के चर्चा की गई है। रिमोट सेंसिंग, तो रिमोट सेंसिंग को लेकर के चर्चा की गई है। Modern concept in crop production, soil reaction, मृदा अभिक्रिया, interaction, soil plant water relationship, मृदा और प्लांट के बीच में जल के आपके इसको कह सकते हैं एक प्रकार से यहाँ पर फिजियोलॉजी को लेकर के बात की गई है। ऑर्गेनिक मैनर जो आपके जीवा जीवांश खाद है, फर्टिलाइजर उर्वरक है, जैव उर्वरक को लेकर के चर्चा की गई है। आपके समन्वित पोषक प्रबंधन को लेकर के चर्चा की है। Concept of site specific nutrient management, पोषक तत्वों का प्रबंधन, इरिगेशन शेड्यूल, सिंचाई को लेकर के और सिंचाई दक्षता को लेकर के। सिंचाई दक्षता से हमेशा ही क्वेश्चन आया है, ये ध्यान रखना, चाहे वो वाटर यूज एफिशिएंसी से हो, चाहे आपके पर्टिकुलर किसी क्रॉप को लेकर के पूछा हो water requirement. Pressurised irrigation system, जैसे इसमें ड्रिप आता है, स्प्रिंकलर आता है, रेनगन आता है।
इंटीग्रेटेड आपके वीड मैनेजमेंट, समन्वित और आपके जिसको कह सकते हैं खरपतवार प्रबंधन, management and parasitic parasite and aquatic weeds, परजीवी और जलीय खरपतवारों को लेकर के, प्रॉब्लम ऑफ सॉइल इरोजन, तो राजस्थान में विंड इरोजन होता है, तो यानी कि सॉइल इरोजन को लेकर के बात की गई है। लगभग लगभग जिसको कह सकते हैं एग्रोनॉमी वाला पार्ट, कुछ आपके पोषक तत्वों को लेकर के चर्चा की गई है इसमें। तो ये आपका जो बी पार्ट। अगर हम आगे बात करें तो देखिएगा यहां पर अगर देखेंगे तो कुछ शुष्क जलवायु को लेकर के, यानी कि एरिड खेती आपके in arid and semi arid regions, agronomic practices in soil and water conservation, integrated watershed management, integrated farming systems, organic farming, जैविक खेती, dryland farming, constructions in dry farming areas, moisture conservation practices in dryland farming. Tillage क्या है, role of agroforestry in soil and water conservation, silviculture को लेकर के यहाँ छोटा सा बिंदु डाल दिया, अलग से नहीं है, यहीं पर डाल दिया। आपके compatibility of crops, agronomy of important crops, यहाँ पर क्रॉप्स का क्लासिफिकेशन नहीं किया है, यानी कि क्रॉप्स सभी आएगी, लेकिन यहाँ पर दे दिया इन्होंने कि मेजर जो इंपॉर्टेंट सीरियल्स है, पल्सेज है, ऑयल सीड क्रॉप है, फाइबर क्रॉप्स है, चारा वाली फसलें हैं, शुगर कैन है, शुगर बीट, चुकंदर है और आलू को लेकर के। Soil of Rajasthan and India, Bharat और राजस्थान की मृदाएं, एसेंशियल प्लांट न्यूट्रिएंट, आवश्यक पोषक तत्व, their functions and deficiencies and toxic, यानी कि पोषक तत्वों के क्या कार्य हैं, उनकी कमी और अधिकता से होने वाले क्या प्रभाव आपको एग्रीकल्चर पर दिखाई देंगे या हमारे प्लांट्स पर दिखाई देंगे। सॉइल फर्टिलिटी एंड प्रोडक्टिविटी क्या है, मृदा उर्वरता और उत्पादकता को लेकर के चर्चा है। Nutrient recommendations, formation and management of saline, saline sodic और सोडिक एंड एसिडिक सॉइल्स, यानी कि हम ये कह सकते हैं कि प्रॉब्लमेटिक सॉइल्स को लेकर के। Micro organism in soils and their role, सूक्ष्म जीवों का क्या रोल है और क्या इंपॉर्टेंस आपके एग्रीकल्चर में। Physical and chemical biological property of soil, यहां पर जिसको कह सकते हैं क्ले की बात की है पीछे की तरफ, क्ले मिनरल्स कौन से हैं जिसको कह सकते हैं, तो जैसे आपके क्योलिनाइट है, मोंटमोरिलोनाइट है, इलाइट है, माइका है, आपके वर्मिकुलाइट है, उनको लेकर के। सोइल रिएक्शंस क्या है एंड बफरिंग कैपेसिटी, पीछे की तरफ भी दिया है आपके पास सोइल रिएक्शंस, इसमें आता है पीएच और बफरिंग कैपेसिटी। अगर यहां अगर मैं बात करूं ए यूनिट में, इसकी फर्स्ट यूनिट की, तो फर्स्ट यूनिट में मेजरली अगर देखोगे तो आपको एक तो एग्रोनॉमी दिखाई देगी, आपके क्या है एग्रोनॉमी, तो एक तो एग्रोनॉमी दिखाई देगी, साथ में इसमें सोइल साइंस भी है, ये ध्यान रखना क्या है, सोइल साइंस भी है, तो ये आपको दिखाई दे। अब बी यूनिट में अगर आप देखोगे तो वो आपके बी यूनिट में क्या है, हॉर्टिकल्चर।
और अगर आप देखेंगे, अगर हॉर्टिकल्चर की अगर आप बात करोगे तो हॉर्टिकल्चर में जैसे पोमोलॉजी है, ओलेरीकल्चर है, फ्लोरिकल्चर है, इनको लेकर के विशेष रूप से post harvest management, fruit science, importance of fruit production with special reference of Rajasthan, recent trends in propagation, आपके प्रोपोगेशन क्या है, नर्सरी क्या है, हाई डेंसिटी प्लांटिंग है, ट्रेनिंग एंड प्रूनिंग है, इंपॉर्टेंट फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर्स है, रोल ऑफ बायो रेगुलेटर्स है आपके, जिसको कह सकते हैं पीजीआर्स का क्या रोल है, प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर्स का, इंटीग्रेटेड न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट है, कल्टीवेशन प्रैक्टिसेज ऑफ मैंगो। यहां पर अब दे दिया कौन कौन सी फ्रूट क्रॉप्स हैं, तो फ्रूट क्रॉप्स में देखिएगा आम, सिट्रस, बनाना, पपाया, चीकू, कोकोनट, आंवला, पोमोग्रेनेट, डेट पॉम, बेर, एप्पल, बिल पत्र। ये तो क्या है, फ्रूट साइंस है। तो फ्रूट साइंस में आपको क्या दिया है, आपको फ्रूट्स है पढ़ने हैं, प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर्स है, पीजीआर है, वो आपको पढ़ने हैं, आपको प्रोपोगेशन पढ़ना है, नर्सरी पढ़नी है और करंट के कुछ आपके जो है मामला इनका प्रोडक्शन से रिलेटेड वो देखना है। कुछ फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर्स प्रत्येक फ्रूट में दिखाई देता है, जैसे हम बात करें आपके नींबू में, तो नींबू में जैसे आपके क्या है, हम एक उदाहरण के रूप में देखें कॉपर की कमी से डायबेक होता है, तो इसी प्रकार से आपके क्या होता है, सेब में भी होता है, बेलपत्र में भी, तो इन्हीं में आपके फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर्स को लेकर के बात की है। ओलेरीकल्चर अगर हम सब्जी विज्ञान में बात करें तो देखिएगा importance of vegetable production with special reference of Rajasthan, Rajasthan के दृष्टिकोण से सब्जियों की उपयोगिता क्या है, classification of vegetables, nursery, cultivation practices of tomato, टमाटर, brinjal, chilli, okra, cucurbits, sweet potato, शकरकंद, स्पिनच, पालक, क्योलीफ्लावर, फूल गोभी, केबेज है, गाजर है, रेडिश है, प्याज है, लहसुन है, मटर है, इसबगोल है, एलोवेरा है, क्यूमिन है, फेनल है, कोरिएंडर है, फेनुग्रीक है, वेटिवर जिसको कह सकते हैं, इसको लेकर के भी चर्चा की गई है। वेटिवर की रूट्स को जिसको कह सकते हैं खसखस, इसका हम इत्र बनाने में प्रयोग करते हैं रूट के माध्यम से। तो ये क्या है, ओलेरीकल्चर को लेकर के बात की गई है। ये बी यूनिट जिसको कह सकते हैं आपके। अगर इसी का हम आगे की ओर भाग देखें तो आपके पीछे वेटिवर के बाद देखिएगा लेमन ग्रास, हाईटेक हॉर्टिकल्चर यहां पर, इसके बाद फ्लोरिकल्चर शुरू होती है। तो हॉर्टिकल्चर में आपने फ्रूट साइंस देखी, ओलेरीकल्चर देखी, अब floriculture, importance and scope of floriculture in Rajasthan, precision farming आधुनिक जो आपके प्रकार का है, special horticulture practices, harvest indications जो है, यानी कि कौन सी फसल पक गई उसके कुछ इंडिकेशंस की बात है। पोस्ट हार्वेस्ट हैंडलिंग है, cultivation practices of rose, chrysanthemum, gerbera, गुलदाउदी, marigold, gaillardia and etcetera, landscape gardening and style of gardening.
Lawn and its maintenance, bio aesthetic planning, importance of forest in Rajasthan, post harvest technology importance, principle and methods of fruit and vegetable preservation, maturity indications क्या है आपके, जिसको कह सकते हैं मॉडिफाइड एटमॉस्फेरिक स्टोरेज है, कंट्रोल्ड एटमॉस्फेरिक स्टोरेज है, केनिंग है, method of packing, preparation of pickles, achar, jam, jelly, sauce, ketchup, squash, preserve and dehydrated product and food safety standards क्या है, फूड सेफ्टी स्टैंडर्ड्स को लेकर के भी यहाँ पर चर्चा की गई है। यहाँ पर यूनिट नंबर तीन में देखें तो सेल एंड सेल डिवीजन, ये एक प्रकार से जेनेटिक्स का पार्ट भी है और आपके बायो का पार्ट भी है कुछ तरीके से। और पीबीजी प्लांट ब्रीडिंग, यहाँ पर तीन चीजें एक साथ दिखाई देगी। प्लांट ब्रीडिंग आपको दिखाई देगी, यहाँ पर आपको जिसको कह सकते हैं जेनेटिक्स दिखाई देगी, और यहाँ पर कुछ बायो जिसको कह सकते हैं। सेल एंड सेल डिवीजन, कोशिका और कोशिका विभाजन, सेंटर ऑफ ओरिजिन, आपके मेंडल के सिद्धांत, heredity, linkage and crossing over, chromosomal aberration, structure and numerical है यहाँ पर, multiple allele, blood group inheritance, cytoplasmic inheritance, gene regulation, interaction, genetic material, type of DNA structure, plant breeding. ये तो क्या है, आपके जेनेटिक्स का पार्ट है। अब आती है plant breeding. Plant breeding method for self and cross pollination crop, self और क्रॉप जो आपके क्रॉस पोलिनेटेड क्रॉप है उनके लिए, concept of heterosis, quantitative and qualitative characters, self incompatibility SI and male sterility and its application in plant breeding, इनका प्लांट ब्रीडिंग में क्या रोल है, हाइब्रिड डोमेस्टिकेशन, एसी आपके acclimatization, plant genetic resources of important crops, crop evolution of wheat, cotton, tobacco, potato, mustard group, breeding for biotic and abiotic stress, inbreeding depression, polyploidy, mutation and mutation breeding, marker associated selection जिसको हम कई बार एमएएस के नाम से जानते हैं, release and notification of varieties, IPR intellectual property rights, PPV and FR act, seed technology. यहाँ पर सीड टेक्नोलॉजी को लेकर के बात की गई है जिसमें सीड विषय को लेकर के चर्चा। तो इस वाले पार्ट में आपके जेनेटिक्स और पीबीजी साथ में सीड टेक्नोलॉजी जिसको कह सकते हैं आपको दिखाई देगी। और सीड टेक्नोलॉजी में अगर आप देखेंगे तो यहां देखिएगा, production of important crops, minimum seed standard for production and certification, seed act क्या है, सीड कंट्रोल ऑर्डर क्या है, combining ability of DNA, recombinant technology, transgenic crop and their scope, Micro propagation and tissue culture techniques, molecular genetics, variation and its cause and importance, multiple factor hypothesis, multiple factor hypothesis. और यूनिट नंबर चार में केमिस्ट्री ऑफ कार्बोहाइड्रेट, ये है आपके बायोकेमिस्ट्री वाला पार्ट है, lipids, proteins and plant hormones, chemistry of nucleic acid and their functions, outline of metabolism of carbohydrate को लेकर के, lipid and protein, general account of enzymes, enzyme क्या है, coenzyme and secondary metabolic, brief outline of plant tissue culture, तो प्लांट टिश्यू कल्चर क्या है और प्लांट बायोटेक्नोलॉजी को लेकर के चर्चा की है। मोलिकुलर माइक आपके markers and their application in agriculture, photosynthesis and photo respiration, respiration, physiology of flowering, physiology of flowering, phototropism, physiology of growth, PGRs and their role, seed development, germination and dormancy. यानी कि इस वाले पार्ट में एक प्रकार से आपके बायोटेक और बायोकेमिस्ट्री का मिक्सचर आपको दिखाई देगा। यूनिट पांच में contribution of livestock and poultry in economy of Rajasthan, यानी कि आपके पशुपालन, livestock development programmes and policies initiated by government of Rajasthan, important indigenous cross breed and exotic breeds of livestock, cattle है, बफेलो है, शिप है, गोट है, स्वाइन है, कैमल्स है and poultry. Livestock production system and migration of animal in Rajasthan, livestock behaviour and shelter management, principle of housing, hygiene and sanitation, management of different categories animals, cows है, ग्रूव आपके प्रेग्नेंट एंड लैक्टिंग एनिमल्स, यानी कि अलग अलग आपके एनिमल्स का मैनेजमेंट है। काफ, उसके काफ की स्टेज पर क्या मैनेजमेंट होगा, ग्रोइंग मैनेजमेंट क्या होगा उसका, प्रेग्नेंट जो राशन है उसमें क्या देखने को मिलेगा, लैक्टेटिंग जो आपके जो दूध दे रहे हैं आपके दुधारू पशु, उनका आपके जिसको कह सकते हैं मैनेजमेंट। अगर आप यहाँ देखेंगे तो इसके बाद में यहाँ milk synthesis and milking management, milk synthesis दूध कैसे प्राप्त होता है और इसकी क्या मैनेजमेंट है, conventional and unconventional feed and fodder resources of Rajasthan and their nutritive value, hay और silage making, complete feed and fodder blocks, fodder banks, important infectious and non infectious disease of livestock and poultry and their preventive and control measures, strategies for reducing the impact of climate change, heat and cold stress in livestock and poultry production, animal husbandry और कुछ आपके पोल्ट्री को लेकर के इसमें बात की गई है यूनिट नंबर पांच में। यूनिट नंबर छह, Role and importance of fungi, nematodes, viroids, phytoplasma, bacteria, virus and other micro organism in agriculture, classification, morphology, growth, nutrition and reproduction of fungi, bacteria, virus, आपके integrated disease management, biocontrol disease management, major disease जो फंगल डिजीज है, बैक्टीरियल है, वायरल है, फाइटोप्लाज्मा और नेमेटोड के द्वारा ऑफ फील्ड क्रॉप यानी कि plant pathology, vegetables and fruit of Rajasthan and their management, mushroom production technology, plant quarantine, यानी कि ये वाला जो यूनिट नंबर छः है प्लांट पैथोलॉजी को लेकर के चर्चा की है और इसमें विशेष रूप से डिजीज जो आपके फंगल डिजीज है, वायरस के द्वारा होती है, फाइटोप्लाज्मा के द्वारा होता है, बैक्टीरिया के द्वारा होता है, नेमेटोड के द्वारा होता है, कौन सी बीमारियां हैं और इनका किस प्रकार से मैनेजमेंट किया जा सकता है। यूनिट नंबर सात में अगर देखें तो यहां देखिएगा insect pest spectrum in Rajasthan and their classification, entomology की बात हो गई, assessment of crop losses and their application in pest management, फसलों को पेस्ट्स के माध्यम से होने वाला नुकसान और उसका किस प्रकार से कंट्रोल किया जा सकता है। Insecticidal application, hazards and safety precautions, insecticide formulations and their dilutions, यानी कि जो इंसेक्टिसाइड हम यूज ले रहे हैं उनका क्या फॉर्मुलेशन होगा, क्या घोल होगा और क्या उनका डाइल्यूशन होगा। Detection of insect infestation in stored products and their management, भंडारित कीटों में आप इसको कह सकते हैं भंडारित अनाज में लगने वाले कीट और उनका management. Community campaign strategies for management of white grub, सफेद लट, grasshopper, locust, fall army worm and integrated pest management, insecticidal pollution, residues and tolerance limit, identification nature of damage, bionomics and management of insect, pest of major crops of Rajasthan, lac culture, sericulture और एपीकल्चर। एंटोमोलॉजी में आपके होने वाले इंपॉर्टेंट इंसेक्ट्स और उनका मैनेजमेंट, इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट क्या है और इसके साथ बायोलॉजिकल जो आपका जो बायोलॉजिकल पेस्ट मैनेजमेंट होता है वो, साथ में आपके यहाँ पर सेरीकल्चर, एपीकल्चर और यहाँ पर बात की है लाख कल्चर को लेकर के भी। और यूनिट नंबर इसके बाद में हम आठ देख लेते हैं कि यूनिट नंबर आठ में क्या सिलेबस है।
तो यहाँ यूनिट नंबर सात जो हमने देखी, इसके बाद यूनिट नंबर अगर हम देखें आठ, यहाँ पर अगर यूनिट नंबर आठ देखोगे तो यहाँ देखिएगा एग्रीकल्चरल इंजीनियरिंग, यहाँ पर एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग को लेकर बात की है। Farm power and machinery, bullock and tractor drawn implements, tools, measurement of irrigation water, water lifting devices, agriculture statistics. सिर्फ आपके एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग की दो चार बिंदु दिए इन्होंने। इसके बाद agriculture statistics, measurement of central tendency, standard error and deviations, correlations, regression, test of significance और एफ एंड काई स्क्वायर जिसको कह सकते हैं, इसको लेकर के चर्चा की गई है। काई स्क्वायर टेस्ट यहां पर जिसको कह सकते हैं स्टेटिक्स में आपके एक्सपेरिमेंटल डिजाइन्स, सीआरडी, आरबीडी और एसपीडी। यूनिट नंबर नाइन में peculiarities of Indian agriculture, places of agriculture in Indian economy, NITI Aayog, consumer behaviour, demand and supply, demand schedule and supply schedule, market equilibrium, elasticity, principle of farm management, agricultural marketing, marketing functions and institutions, World Trade Organization WTO, contract farming, future markets, prices of agricultural commodity, e-NAM, agricultural finance and credit, credit आपके इंस्टीट्यूशंस, कोऑपरेटिव बैंक है, क्रॉप इंश्योरेंस को लेकर के बात की है, पीएमएफबीवाई, एनएआईएस और मॉडिफाइड एनएआईएस, प्रदर्शन है, नाबार्ड है, GST, agriculture development and poverty alleviation programmes, agriculture production functions, characteristics and optimization, project appraisal techniques. यहां पर जो बात की गई है वो एग्रीकल्चर इकोनॉमिक्स को लेकर के बात की है आपके। और यूनिट नंबर नाइन में objective and principles of extension education, कृषि प्रसार एक्सटेंशन एजुकेशन को लेकर के, need assessment, benchmark survey and PRA technique, programme of extension in India, specially आपके जिसको कह सकते हैं Shri Niketan, Marthandam, Gurgaon experiment, Etawah pilot project, Nilkhedi project, CDP community development programme, Panchayati Raj, IADP, IAAP, high yielding variety programme है, केवीके है, आपके इंस्टीट्यूट ऑफ विलेज लिंकेज जो प्रोग्राम है, ओआरपी है, आईआरडीपी है, टी एंड वी सिस्टम है, training and village, lab to land programme है, एटीआईसी है, आरकेवीवाई है, मैं नरेगा है, एनडी है, एसजीएसवाई है, जीआरवाई है, पीएमआरवाई है, पीएमएफबीवाई जो पीछे भी दे दिया आपके बीमे में, यहाँ भी दे दिया है।
सॉइल हेल्थ कार्ड है, एनआरएलएम है, recent skill development schemes specially PMKVY, EETP, NEEM, ASCI etcetera. Teaching methods कौन से हैं, ICT application in TOT, taught, verbal and non verbal communication, दृश्य और अदृश्य, diffusion and adaptation in innovations, concept, meaning and studies of adaptation, adopter categories, किसी भी नई चीज को अडॉप्ट करने की जो कैटेगरीज होती है, जैसे लेगार्ड जो कि किसी भी सूरत में किसी चीज को अडॉप्ट नहीं करते, 16% होते हैं। रूरल लीडरशिप, ग्रामीण नेता जिसको कह सकते हैं, नेता क्या होता है उसको लेकर के, type and role of leadership, नेता के प्रकार क्या क्या है और नेता के क्या क्या रोल हैं in rural context, rural social institutions को लेकर के, ग्रामीण जो हमारा पंचायती राज है उसको लेकर के बात की गई है एग्रीकल्चर एक्सटेंशन में। अगर यहां देखें तो यहां देखिएगा इसमें family and social groups, programme planning, principle and steps in programme development, impact assessment, participatory training techniques, front line demonstration, field day, आपके इसको कह सकते हैं फील्ड भ्रमण, किसान मेले, कैंपेन प्रचार, राइटिंग रिपोर्ट्स है, रेडियो टॉक्स है, टीवी टॉक्स है, writing of farm literature and scientific information identification and documentation of IT के। ये तो आपके सिलेबस को जिसको कह सकते हैं आपके पाठ्यक्रम को लेकर के चर्चा हुई। अब इसके बाद अगर हम देखें कि आपके स्कीम ऑफ एग्जाम्स क्या है, आपके परीक्षा का पैटर्न कैसा होगा, उसको लेकर के हम बात करें तो सब्जेक्ट नंबर आपके बात करें तो देखिएगा टोटल क्वेश्चंस की अगर हम बात करें तो यहां देखना है 40 जिसको कह सकते हैं जनरल नॉलेज के आपके 40 क्वेश्चन है। आपके टोटल जिसको कह सकते हैं आपको क्या दिखाई देगा, आपके ढाई घंटे का समय आपको मिलेगा, ये ध्यान रखना। कितना, 150 क्वेश्चन है और आपके पास जिसको कह सकते हैं 2.30 घंटे का आपको समय मिलेगा। 150 क्वेश्चन हैं आपके पास, समय कितना है, ढाई घंटे का आपको समय मिलेगा, ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है। अब इसमें नेगेटिव मार्किंग आपको जिसको कह सकते हैं, negative marking shall be applicable in the evaluation of answer for every wrong answer 1/3, 1/3 जिसको कह सकते हैं आपके क्या होगी, नेगेटिव मार्किंग। और आपको यह भी पता होगा कि RPSC का एक नया नवाचार है, 5 ऑप्शंस आपको देखने को मिलेंगे और 5 ऑप्शंस आपको फिल करने होंगे, ये ध्यान रखना। और मेजर सब्जेक्ट्स अगर मैं बताऊं यहां पर कि मेजर मेजर सब्जेक्ट्स क्या है तो देखिएगा agronomy, horticulture, animal husbandry, plant breeding, आपके जिसको कह सकते हैं एग्रीकल्चर एक्सटेंशन है, एग्रीकल्चर इकोनॉमिक्स है, एग्रीकल्चर इकोनॉमिक्स है, इसके अलावा अगर आप देखेंगे एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग है छोटी, तो कुछ मेजर सब्जेक्ट्स को बायोकेमिस्ट्री है, जेनेटिक्स है इसी में। तो ये जिसको कहा जा सकता है तो आपके एओ का सिलेबस ध्यान रखिएगा। एओ की जो विद्यार्थी तैयारी कर रहे हैं उनके लिए सुनहरा मौका है। कई बार कहते हैं साहब पोस्ट कम है, भाई अधिकारी लेवल की पोस्ट इतनी ही आती है। वो तो मौका था कि एक बार पिछला बैच जिसको कह सकते हैं लगभग 100 के आसपास पद, 97 के आसपास पद आ गए। अदरवाइज तो आने वाले समय में इतने ही पद दिखाई देंगे, 25, 10, 15, 20 इतने ही होंगे। लेकिन जो तैयारी करेगा अच्छे से उसका सिलेक्शन निश्चित रूप से होगा, क्योंकि कंप्लीटली भर्ती आपके किस पर है, मेरिट बेस पर है, इंटरव्यू है नहीं। तो ठीक है, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आज के सेशन को विदा देंगे। उत्कर्ष का यह यूट्यूब चैनल और उत्कर्ष आप लोगों के लिए जितना संभव हो सकेगा उतनी मदद करने के लिए हमेशा ही तैयार रहा है और आगे भी तैयार रहेगा। तो सभी को राम राम, जय हिंद, जय भारत, बेस्ट ऑफ लक।